नमस्कार दोस्त, सभी को मेरे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। तो गाइस, इस वीडियो के अंदर अपने अपने पाँच सालों के एक्सपीरियंस से आप लोगों को बताऊंगा कैसे आप अपने baby rabbits को पैदा होने के बाद बड़ा कर सकते हो और जब पैदा होने की समय आ, आ जाए तब आप कैसे उसको सेटअप कर सकते हो अपने फीमेल rabbit को। ठीक है गाइस, तो मैं गारंटी हूँ आप ये वीडियो से लेकर अंत तक देखोगे तो मैं गारंटी के साथ में बार बार कह रहा हूँ आप लोग भी छः के छः बच्चे आप बड़ा कर सकते हो। मैं छः बच्चे क्यों बोला rabbit का, क्योंकि गाइस यहाँ पर मेरा पाँच सालों से एक्सपीरियंस है, तो मैं देख के देख के आ रहा हूँ यहाँ पर छः बच्चे कॉमनली यहाँ पर रैबिट्स के होते हैं। कई कबार ज़्यादा भी होते हैं, कई कबार कम भी होते हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर छः ही बच्चे रैबिट्स देते हैं, जन्म देते हैं। ठीक है, तो चलो गाइस वीडियो को फुल वॉच करो तो ये आप अपने baby rabbits को बड़ा कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो को जल्दी जल्दी स्टार्ट कर लेते हैं। तो पहला टॉपिक तो पहला टॉपिक है आपका अपने आपको पहले करना क्या करना होगा, पहले आपको फे, फीमेल rabbit और मेल rabbit को एक साथ एक केज में रखना होगा, दो ही rabbit को रखना होगा। रखने के बाद आपको क्या करना होगा, आपको करना होगा जब एक मंथ अब हो जाए, एक से ढाई में ढाई एक से डेढ़ महीने बाद आपको नोटिस करना है कि आप अपना फीमेल rabbit अपने बाल जो है वो छोड़ रहा है। ठीक है, ये आपको नोटिस करना है। जब भी आप ये नोटिस करोगे तब उसी वक्त आपको क्या करना है, आपको करना होगा अपने मेल rabbit को अलग कर देना है, सिर्फ आपको अपने फीमेल rabbit को उस केज में रखना है। रखने के बाद उसके नीचे फीमेल रैबिट्स को नीचे कुछ कपड़े दे देना है, जिससे जब बच्चा दे बच्चा ठीक ठाक रहे। ठीक है गाइस, तो ऐसे आप कर सकते हो। करने के बाद आपको जब baby rabbit जन्म दे दे फीमेल rabbit, तब आपको करना होगा क्या, तब आपको अपने फीमेल rabbit को अलग कर देना है उस उसकी बच्चे से। ठीक है, क्यों अलग कर देना है, क्योंकि गाइस कई कबार क्या होता है, कभी कई कबार फीमेल rabbit जो होता है वो चलने के समय चलते चलते अचानक पैर पैर उसके बच्चे के ऊपर पैर से कुचल देते हैं, तो ये बहुत बार होते हैं, इसलिए अपने फीमेल रैबिट्स को अलग कर देना। फीमेल rabbit को अलग करने के बाद आपको डेढ़ से दो घंटे दो घंटे आप दो घंटे बाद बाद आप अपने फीमेल रैबिट्स को सुला के ऐसे सुलाना पड़ेगा आप लोगों को। सुलाने के बाद अपना आपको अपने baby rabbits को खिलाना होगा। ठीक है, ऐसे आपको दस दिन करना है। दस दिन करने के बाद आपको ना अपना baby जो रैबिट्स जो है वो थोड़ा बड़ा हो जाएगा और बाल भी आ जाएगा और आँखें आँखें भी जो है वो भी फूट जाएगा। ठीक है, इसके बाद आपको क्या करना होगा, आपको करना होगा आ, उसके पाँच दिनों बाद मतलब जब अपना baby rabbits का एज हो जाए पंद्रह डेज़, तब आपको उसे, उसको खाना देना है थोड़ा थोड़ा। खाना देने के बाद आपको बीस दिनों तक वैसे ही खाना देना है और दूध भी पिलाना है। दो चीज़ करना होगा आपको एक साथ, खाना भी थोड़ा थोड़ा देना है और आपको दूध भी पिलाना है। और अपने baby rabbits को एक बकेट पे रखना जहाँ पर वो गर्म रहे, ठीक है, गर्म भी रहे और थोड़ा ऑक्सीजन भी जाने के लिए छेद कर देना उस बकेट में, ठीक है। आप जिसमें भी रख सकते हो रखो, लेकिन गर्मी होनी चाहिए उसके अंदर, क्योंकि baby rabbits जो सब एक साथ रहेंगे तो ही अच्छे रहेंगे, ठीक है। ये आप ध्यान रखना, इसको भी ध्यान रखना चाहिए आप लोगों को। उसके बाद बीस दिनों के बाद जब अपना baby rabbits खाना खाना स्टार्ट हो जाए, थोड़ा बड़ा हो जाए, तब आपको क्या करना है, फिर से केज में डाल देना है उसके माँ के साथ, ठीक है। माँ के साथ डालने के बाद आप लोग नोटिस करोगे, क्या नोटिस करोगे, उसको उसके माँ भी उसको दूध पिलाएंगे, ठीक है। तो उसके मर्ज़ी से ही दूध पिलाएंगे। तो ऐसे करके अपना baby rabbits जो है वो दो से तीन महीने तक भी दूध पिलाएगा, मतलब फीमेल rabbit जो है वो दो से तीन महीने तक भी दूध पिला देगा। तो ऐसे क्या होगा, ऐसे अपने baby rabbits जो है वो अच्छा रहेगा और सुरक्षित रहेगा और अच्छा से हेल्दी भी हो जाएगा बड़ा होते होते। तो ये आपको कुछ टिप्स मैंने दे दिया। आप ये वीडियो देख देख लिया तो आपको अब बड़ा कर सकते हो अपने baby rabbits को आसानी से, ठीक है। और मैं आप कमेंट करके बता सकते हो आपको कौन सी टॉपिक पर वीडियो चाहिए रैबिट्स के ऊपर, तो मैं ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। और ये ये वीडियो ये थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो लाइक करना और मेरे चैनल पर जो फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं ऐसे ही वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। तो गाइस चलो मैं मिलूँगा आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and take care guys.